गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम लोग Chapter 2 पढ़ना शुरू किए थे जो कि operating system के बारे में था, OS। तो हमने पहले वीडियो में जाना था कि operating system क्या होता है, ठीक है, और कुछ पॉपुलर operating systems के नाम जाने थे। आपको ये होमवर्क के रूप में, ठीक है, क्योंकि आप पहले से पिछले क्लास में भी operating system के बारे में बहुत कुछ पढ़ चुके हैं, तो आपको फिल इन द ब्लैंक्स करने के लिए मिला हुआ था। तो another word for software is program, ठीक है, हम लोग उसको program भी कहते हैं, जैसे Computer program तो computer software. The computer uses two types of software, ठीक है, तो Computer जो होता है उसमें दो टाइप के software होते हैं, एप्लीकेशन software, ठीक है, जो कि आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, और क्या होता है एक सिस्टम software जो कि सिस्टम के साथ ही बिल्ट में आता है, जैसे आप मेमोरी के लिए हो गया, कैलेंडर हो गया, तो ये सब चीज़ें आप अलग से डाउनलोड नहीं करते जनरली, तो सिस्टम के साथ ही आ जाता है। Operating system is a system software, ठीक है, operating system जो होता है वो आप जब भी लैपटॉप या Computer या कुछ भी मोबाइल खरीदेंगे तो उसके साथ ही आता है सिस्टम के रूप में। M S Windows is an, तो एम एस Windows क्या है, operating system है, ठीक है, तो operating system operating software आप बोल सकते हैं। Out of this software, spreadsheet software, word processing software, result processing software, disk disk defragment software and payroll processing software is the system software. तो इसमें आपको बताना है कि इसमें सिस्टम software जो है वो कौन सा है। तो स्प्रेडशीट जो software है वो आपको अलग से ऐप के रूप में आता है, ठीक है, word processing M S Word जाता है और ये एम एस एक्सेल पे जाता है स्प्रेडशीट वाला। रिजल्ट के लिए आप कोई अलग से software बना सकते हैं, फिर आप किसी भी software पे कर सकते हैं, एप्लीकेशन software पे। पेरोल भी आप बना सकते हैं, ठीक है, आप एम एस वर्ड पे या किसी और के थ्रू बना सकते हैं। लेकिन जो डिस्क डिफ्रैगमेंट software है ये जनरली सिस्टम के साथ ही आता है। तो सिस्टम software कौन सा है इसमें से, डिस्क डिफ्रैगमेंट software. ओके, अब हम लोग आगे पढ़ते हैं। तो आज हमें पढ़ना है functions of operating systems के बारे में, कि जो operating system होते हैं उनके काम क्या होते हैं, वो किस तरह से फंक्शन करते हैं, वो क्या-क्या करते हैं। तो यहाँ पे कुछ आपको बेसिक operating system के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो ठीक है, एक DOS है, ms-dos, माइक्रोसॉफ्ट का DOS वाला आया था, तो ये कमांड लाइन पे काम करता है, वर्जन 1 टू वर्जन 7, ठीक है। उसके बाद ये मतलब वर्जन 1 टू वर्जन 7 में ही आया है। इसके बाद जो windows है, ठीक है, वो वर्जन 1 टू windows 8, ठीक है, windows 8 जो 2008 को भी कहते हैं, तो वर्जन 8 आया था इसका। तो उसमें 3.1 है, 95 है, 95 में आया था, 98, XP, Vista, तो ये सब वर्जन के नाम हैं, ठीक है।
और ये जो प्योरली नेटवर्क वर्जन आया है, मतलब ये नेटवर्क को सपोर्ट करते हैं पूरी तरह से, तो ये Windows for work groups, Windows N T, Windows two thousand और windows टू थाउजेंड आगे भी आएगा, ठीक है। तो ये हमेशा समय के साथ साथ जो operating system होते हैं वो धीरे धीरे अपग्रेड होते रहते हैं और इस तरह से उनका जो वर्जन का नाम होता है वो भी धीरे धीरे क्या होता है, अपग्रेड हो जाता है। और unix और Linux है, ठीक है, सोलरिस है, Mac OS है और भी बहुत सारे operating system हैं। तो आपके अपने जो मोबाइल फ़ोन यूज करते हैं उसमें एक operating system रहता है, ठीक है, वो उसका नाम आप जानते होंगे एंड्रॉयड। तो एंड्रॉयड का भी वर्जन इस तरह से आता रहता है, ठीक है, एम एन ओ पी इस तरह से वो आगे बढ़ता जा रहा है। तो हम लोग देखते हैं फंक्शन की तरफ। The operating system provides a user interface so that we can interact with the computer. तो जो operating system होता है वो क्या करता है, एक यूजर इंटरफेस प्रोवाइड करवाता है, ठीक है, जिससे कि हम लोग computer से इंटरेक्ट कर सकें। हम उनको, अगर हमको computer को कोई इंटरेक्शन करना हुआ, कोई कमांड देना हुआ, तो हम कैसे देंगे उसको कमांड? अगर हमारे पास कोई चीज़ रहेगी जहाँ पे हम टाइप कर सकें, जहाँ पे हम लिख सकें, तभी तो उसको कुछ बता पाएंगे। तो जहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं, जहाँ पे आप लिख सकते हैं, ठीक है, वही क्या है, इंटरफेस है। तो वहीं पे जो यूज़र होते हैं, यानी हम लोग, ठीक है, फिर कोई दूसरा एप्लीकेशन है, कोई दूसरा software यूज़र के रूप में, तो वहाँ पे वो चीज़ लिखता है, वो चीज़ मैसेज करता है, उसको सेंड करता है, कमांड देता है, और जो operating system होता है उसके अकॉर्डिंग वो काम करता है, वो बताता है कि क्या करना है उसको आगे। It manages the computer's hardware such as printers, ठीक है। तो जो operating system होता है वो computer का जो हार्डवेयर, ठीक है, जो भी हार्डवेयर जुड़े होते हैं, जैसे प्रिंटर है, स्कैनर है, माउस है, कीबोर्ड है, ठीक है, सारी चीज़ें जो भी वहाँ से computer से हार्डवेयर के रूप में जुड़ी हुई हैं उन सबको मैनेज वही करता है। आप बल्कि एक फ़ोन भी कनेक्ट करते हैं तो वो भी operating system, उस operating system जो होता है वो आपके फ़ोन को भी मैनेज करता है। तभी आप जो डाटा वाटा जो ट्रांसफ़र करते हैं मोबाइल से लैपटॉप में या लैपटॉप से मोबाइल में, वो तभी कर पाते हैं। Accepts data from input devices and transfers it to the computer's memory. तो इनपुट डिवाइसेस, इनपुट डिवाइसेस जिससे हम लोग इनपुट देते हैं, ठीक है, जैसा स्कैनर हो गया, ठीक है, और कीबोर्ड है, माउस है, जिससे हम लोग कुछ उसको इनपुट दे रहे हो, तो वहाँ से वो इनपुट लेता है और उसको computer के मेमोरी में भेज देता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे वो सेव रहेंगे, तभी तो फिर अगर हम कीबोर्ड कुछ टाइप कर दिए, ठीक है, तो उसको पता कैसे चलेगा क्या टाइप हुआ, तो वो उसको पहले भेजता है मेमोरी में, ठीक है, फिर वो मेमोरी से फिर आपको जो भी काम करना हो, वो जैसे काम करना हो वो काम होता है। मतलब कम मेमोरी इसलिए भेजता है ताकि वो सेव रख सके और थोड़ी देर बाद भी अगर आप पढ़ना चाहें तो उसको पढ़ सकें। Then It manages applications that are running on the computer. तो आपके computer पे बहुत सारे एप्लीकेशन होंगे, ठीक है। जैसे आप अगर प्रोग्रामिंग करते हैं तो उस प्रोग्रामिंग के लिए एप्लीकेशन, आप अगर गेम खेलते होंगे तो गेम का एक एप्लीकेशन होगा, ठीक है। प्लस म्यूजिक के लिए एप्लीकेशन, वी एल सी अगर इंस्टॉल किए हैं या फिर एम एक्स प्लेयर तो वो एप्लीकेशन, तो वो सारे जो एप्लीकेशन आपके computer पर रन कर रहे हैं, M S Word, M S Excel, ठीक है, तो वो सब किस पे, उन सबको कौन मैनेज करता है, operating system ही होता है। एक जो मेन operating system होता है वही उन सबको मैनेज करता है। Allocates memory space to programs and data. तो आप जो भी program या डाटा रन कर रहे हो उनको वो मेमोरी एलोकेट करता है, ठीक है। एलोकेट मेमोरी करने का मतलब कि आपका जो रैम है वो फिक्स होता है, ठीक है। अब जैसे दो जी बी, चार जी बी जो भी होगा, तो आप जो भी आप जो program चलाएंगे उसको कुछ मेमोरी की ज़रूरत होती है, ठीक है। वो बिना मेमोरी का तो रन करेगा नहीं, तो वो उसको जो मेमोरी की आवश्यकता होती है उसको एलोकेट, एलोकेट कौन करता है, operating system करता है, ठीक है। It manages files, helping us save our work, organize our files, find files that we have saved and load files. तो फाइल से जुड़ा जो भी काम है, ठीक है, आपने जैसे अपने computer में देखा होगा कि जो भी चीज़ें होती है वो फाइल के अंदर सेव होती हैं, ठीक है। डायरेक्टरी होती है, डायरेक्टरी में बहुत सारी फाइल्स होती हैं, फाइल्स आपकी हो सकती है, ठीक है। डॉट एम पी थ्री है म्यूजिक की फाइल हो सकती है, dot M P four video की फाइल हो सकती है, ठीक है, डॉट मतलब एक्सेल की फाइल हो सकती है, वर्ड की फाइल हो सकती है, पी डी एफ हो सकती है, इमेज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो उसको आपको मैनेज करने में हेल्प करता है, ठीक है। आपको सेव करना हो कोई भी काम, अब जैसे पी डी एफ या फिर वर्ड भी लिख रहे हो तो आप वहाँ पे सेव करेंगे तो सेव करने में हेल्प करेगा operating system. ऑर्गेनाइज और फाइल्स, ठीक है, फाइल को फाइल को ऑर्गेनाइज करना, जैसे आपको अगर कोई फाइल ढूंढ रहा आपको मिल नहीं रही है, तो कई बार होता है कि हम लोग जो तुरंत डाउनलोड किए होते हैं हमको उसको देखना होता है, तो उसको हम सॉर्ट कर देते हैं, असेंडिंग टू डिसेंडिंग या डिसेंडिंग टू असेंडिंग, तो हमें उस तरह से ऑर्गेनाइज कर देते हैं तो मिल जाता है। अगर हमें फिर भी नहीं मिलता है तो हम उसको फाइंड करते हैं, उसका नाम टाइप करते हैं, सर्च करते हैं, ठीक है, और लोड करते हैं। वो सारी चीज़ें जो करनी होती हैं वो किसके थ्रू होता है, operating system के थ्रू होता है, क्योंकि हम लोग को फाइल्स के लिए कोई अलग से एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड करते हैं, ये सारा operating system करता है। It manages the computer's memory, deciding what should be loaded into memory and what should be removed, ठीक है। तो ये computer का सारा जो मेमोरी होता है, ठीक है, आपने जो हार्ड डिस्क लगाया है प्लस जो आपका रैम है प्लस रोम है, जो भी आपके computer से जुड़ा चीज़ है, वो सारा जो मेमोरी का डिसाइड करना कौन करेगा, ये। तो मेमोरी में क्या लोड करना है, ठीक है, कैसे लोड करना है, वो पूरा डिसाइडिंग ये करेगा, क्या रिमूव करना है, ठीक है।
सारा वो कुछ करेगा। आप उसको बताएंगे, ठीक है, तो जैसे आप उसने कहा कि नहीं ये फाइल डिलीट कर दो, तो वो फाइल डिलीट कर देगा। आप कहेंगे ये फाइल लोड कर दो, तो वो फाइल सेव कर लेगा जिसे आप ट्रांसफ़र करते हैं। तो आप डिसाइड नहीं करेंगे कि वो फाइल कहाँ जाएगी, ठीक है, आप सिर्फ फोल्डर डिसाइड कर सकते हैं, हाँ इस फोल्डर में रखेंगे, बाकी मेमोरी में कहाँ पर रहेगी वो operating system डिसाइड करता है, ठीक है। It deals with any errors that occurs occur when a program is being run and informs the user. तो जब भी कोई program या एप्लीकेशन हम लोग रन करते हैं तो उसमें हो सकता है एरर आ जाए, ठीक है, कुछ ना कुछ एरर आ जाती है, तो उस एरर को operating system जो होता है वो तुरंत बताता है, ठीक है, यूजर को कि हाँ भाई ये देखिए अब ये जो है एरर आ चुकी है, ये इसमें दिक्कत हो रही है। या फिर हो सकता है कि कोई program हो जैसे ब्लू स्टैक या फिर और भी जो बहुत ज़्यादा मेमोरी खाता है, तो कई बार वो रन करना बंद कर देता है। तो उसके बाद फिर जो पूरा सिस्टम होता है operating system खुद संभालता है, और या तो वो उसको कैंसिल करेगा या आपको बताएगा कि ये रन नहीं कर पा रहा, जो भी होगा। It looks after computer security, preventing unauthorised access to the system. ये computer के सिस्टम सिक्योरिटी को भी देखता है, ठीक है। तो जैसे आपने कभी अगर आप computer खोलते होंगे तो जनरली जो पर्सनल कंप्यूटर्स होते हैं उसमें पासवर्ड लगा होता है, तो इससे होता है कि कोई भी दूसरा यूजर आपके अलावा कोई दूसरा उसको यूज ना कर पाए, क्योंकि जब तक उसको पासवर्ड नहीं पता चलेगा वो लॉगिन नहीं कर सकता, आपका जो computer या फिर सिस्टम उसको ऑन नहीं कर सकता है, ठीक है। द ऑपरेटिंग इन्वायरमेंट, तो हम लोग को पढ़ना है कि ऑपरेटिंग इन्वायरमेंट क्या होता है और इसमें CLI और GUI जिसका हम लोग बात कर रहे थे उसके बारे में और अच्छे से देखना है। The system that is use to interact with the computer is known as the user interface. तो computer से इंटरेक्ट करने के लिए, इंटरेक्ट मतलब बातचीत करने के लिए, कम्युनिकेट करने के लिए, ठीक है, जो भी हम लोग सिस्टम इस्तेमाल करते हैं उसको क्या बोलते हैं, यूजर इंटरफेस, ठीक है। उसके थ्रू ही कोई भी यूजर computer से बातचीत करता है, कम्युनिकेट करते हैं। तो दो टाइप के इंटरफेस होते हैं, CLI, GUI, ठीक है, एक command line interface और graphical user interface, ठीक है। अब इन दोनों का क्या मतलब है उनके बारे में अच्छे से पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं command line interface CLI, ये क्या होता है। With command line interface the users have to type commands to communicate with the operating system. तो command line interface में जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा है कमांड, ठीक है, तो आपको अगर आपको operating system से बात करना है, बात करने का मतलब आपको कुछ भी उसको कमांड देना है तो आप उसको टाइप करना पड़ेगा, ठीक है। आपको वो चीज़ याद करना पड़ेगा कि हाँ मतलब अगर हमें जैसे फाइल कोई देखनी है तो उस फाइल को हम कैसे देखेंगे, उसके लिए कैट कमांड है, ठीक है, एल एस है, लिस्टिंग करने के लिए आपके जो भी डायरेक्टरी में फाइल्स होंगी वो दिखा देगा। तो आपको वो कमांड याद करना होगा, आप वो कमांड जैसा ही टाइप करेंगे वो उस तरह से काम करने लगेगा। The command is usually typed on a keyboard, ठीक है, तो आप कीबोर्ड पर उसको टाइप करेंगे और वो उसके अकॉर्डिंग काम करेगा। It must be entered correctly in order to get the work done. और आपको बिल्कुल करेक्टली टाइप करना पड़ेगा। जैसे अगर पी डब्ल्यू डी है, पी डब्ल्यू डी बताता है कि आप अभी किस डायरेक्टरी में हैं। अगर आप पी डब्ल्यू एस टाइप कर देते हैं तो वो काम नहीं करेगा और सीधा बोल देगा कि ऐसी कोई कमांड है ही नहीं, ठीक है। तो मतलब ये जो है बहुत ही हार्ड था, भी पढ़ लेते फिर बताते हैं। और for example to copy a file from one location to another we use copy command, ठीक है। तो अगर हमको कॉपी करना है किसी एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन में फाइल को, तो हमको इसके लिए कौन सा कमांड है, copy. And the syntax of copies, और उसका हम सिंटेक्स भी ध्यान देना होता है। सिर्फ हम कॉपी लिख देंगे तो कॉपी नहीं हो जाएगा, हमें क्या करना पड़ेगा, कॉपी सोर्स डेस्टिनेशन। जैसे कि यहाँ पर बताया है copy C my files dot C P P A programs, so my file dot C P P will be copied from the hard disk C to the floppy disk A in the programs folder. तो क्या होगा कि हमें पहले कॉपी लिखना पड़ेगा, ठीक है, फिर सोर्स देना पड़ेगा कि हम कहाँ से फाइल उठाना चाहते हैं, ठीक है। तो वो सोर्स होगा डेस्टिनेशन, डेस्टिनेशन मतलब हम कहाँ फाइल रखना चाहते हैं, ठीक है, हमें ये भी बताना पड़ेगा। तो हमें ये बताना पड़ेगा कि फाइल हम कहाँ से उठा रहे हैं, कौन सी फाइल उठा रहे हैं, प्लस कहाँ पे उसको रखना है। तो यहाँ पे हम क्या बता रहे हैं, कॉपी यानी कमांड कर रहे हैं कि कॉपी करना है, ठीक है। सी, यहाँ सी फोल्डर में my file dot C P P नाम की एक फाइल है, ठीक है, उस फाइल को ए, ठीक है, ए फोल्डर के प्रोग्राम्स फोल्डर में उसको क्या करना है, कॉपी करना है। तो यहाँ भी रहेगी और यहाँ भी रहेगी। तो आपको ये पूरा सही से करना होगा। अगर इसमें एक भी कहीं एरर करते हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए आपके फोल्डर का नाम प्रोग्राम्स है और आपने प्रोग्राम्स ही टाइप किया, तो क्या होगा, वो एरर बता देगा कि ऐसी कोई फोल्डर है ही नहीं सिस्टम में। तो CLI जो है वो बहुत ही हार्ड है और ये बहुत मतलब अभी भी इस्तेमाल की जाती है, ठीक है, पर ये कम इस्तेमाल की जाती है क्योंकि इसमें जो है जनरल यूजर जो है उनको इतना कमांड याद नहीं होता और ये उनके लिए यूज करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। अब हम GUI की बात करते हैं जो कि हम लोग जनरल यूज करते हैं, ठीक है, और नॉर्मल अगर आप कभी कहीं भी देखेंगे तो GUI का ही बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। With graphical user interface the user select pictures, select options from menu to communicate with the operating system. तो इसमें क्या होता है कि जो यूजर्स होते हैं वो पिक्चर, ठीक है, आपको icons बने होंगे, ठीक है, जैसे यहाँ पे आप, आप जो अभी लैपटॉप चला रहे हो, Computer चला रहे हो, वहाँ पे बहुत सारे आइकन बने होते हैं, ठीक है, आप वहाँ पे क्लिक करते हैं तो ओपन हो जाता है। आप वहाँ पे, ठीक है, माउस चला के आप कॉपी का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, फिर कहीं जाके पेस्ट का ऑप्शन सेलेक्ट, वहाँ कॉपी से पेस्ट हो जाता है। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। आप मेन्यू आपको मिलते हैं बहुत सारे, आप वहाँ पे कोई भी ऑप्शन ले सकते हैं। The icons and menus are self explanatory, और जो आइकन और मेन्यू होते हैं वो खुद ही बता देते हैं कि क्या करना है। जैसे आप वहाँ पे अगर आप हेल्प बटन पे जा जाके आप देख सकते हैं कि कैसे करना है। अगर फिर भी आपको नहीं समझ में आए तो मतलब फिर भी जो icons होते हैं जैसे कॉपी, तो आपको कॉपी पता चलेगा कि हाँ ये कॉपी करने के काम आएगा, ठीक है। ओपन, तो ओपन किस लिए आएगा काम, किसी अगर फाइल को ओपन करना हुआ तो सेव, तो सेव जब करना होगा तो सेव करेंगे। तो जो मेन्यू और icons होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा बता देते हैं।
This type of interface is very popular as command don't have to be memorised. तो ये जो इंटरफेस है कौन सा, GUI वाला, वो बहुत ज़्यादा फेमस है क्योंकि आपको इसमें कमांड रटने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अब भूल भी गए तो कोई दिक्कत नहीं, आप देखिए यहाँ पे सेव का है, आप सेव पे क्लिक कर दीजिए, तो आपको इसमें कहीं भी कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है। जबकि कमांड में आपको एक एक चीज़, ठीक है, आपको एक छोटी से छोटी चीज़ भी याद करनी पड़ेगी। An example of GUI is shown below. तो यहाँ पे एक नीचे दिखाया गया GUI का एग्जाम्पल, हम लोग वो देखते हैं। Simply a GUI is the one where the operating system uses a WIMP environment, ठीक है। तो GUI क्या होता है, वह एक ऐसा operating system है, ठीक है, मतलब एक, एक ऐसे operating system होता है जहाँ पे वो WIMP का इस्तेमाल करते हैं। अब ये WIMP का मतलब क्या है, हम लोग यहाँ अच्छे से देख लेते हैं। Windows, the rectangular boxes on the screen. तो windows क्या होते हैं, window मतलब खिड़की, ठीक है। तो ये रेक्टेंगुलर बॉक्स, ठीक है, ये खिड़की की तरह के रेक्टेंगुलर बॉक्स होते हैं जो कि आपके स्क्रीन पे सामने आ जाते हैं। जैसे आप कोई भी फाइल खोलते हैं तो देखिए आपसे भी यहाँ पे ये फाइल खुली गई है, तो यहाँ पे देखिए कि रेक्टेंगुलर बॉक्स की तरह आ गया है, बॉक्स की तरह। तो ये क्या है, window है। Icons, the pictures on the screen. तो आइकन कौन सा है, जैसे आप ये देख लीजिए, ये ये ये, तो ये सब क्या है, जैसे ये आपको मोजिला फायरफॉक्स, तो आप ये आप ना भी पढ़ें, आप सिर्फ पिक्चर देख के आपको पता चलेगा कि हाँ ये इंटरनेट चलाने के काम में आता है, ठीक है। आ, ये जो है computer की फाइल्स खुल जाएंगी, तो ये सब क्या है, icons हैं। Menus, the menus on the screen, जैसे आप यहाँ पे आपको बहुत सारी मेन्यू दिखाई देंगी, जैसे ये है, ठीक है। आपने स्टार्ट पे बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पे आपको इतने सारे मेन्यू आ गए, आप इनमें से कोई भी मेन्यू चुन सकते हैं। Pointers, being able to use your mouse to select options, ठीक है। आपको पॉइंटर, आपको माउस मिला, आप माउस से चाहे यहाँ आइए फिर यहाँ आइए, आपको यहाँ मन नहीं किया फिर से क्लिक कीजिए, आप कहीं यहाँ पे चले आइए, तो आप माउस के थ्रू कहीं भी जा सकते हैं। जबकि कमांड लाइन में कोई भी माउस का ऑप्शन नहीं होता है, आप वहाँ पे माउस का कोई इस्तेमाल ही नहीं है, आप वहाँ पे कीबोर्ड से ही सब कुछ करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं। WIMP यानी आप लोग यहाँ देख लीजिए, यहाँ पे फर्स्ट लेटर से बना है windows, icons, menus, pointers. तो जनरली अगर कोई भी GUI होगा, ठीक है, किसी भी operating system में, तो वो क्या इस्तेमाल करेगा, WIMP एनवायरनमेंट, यानी windows, आइकन, menus और pointers. तो हम लोग इस वीडियो में इतना ही पढ़ेंगे, ठीक है। हमने क्या क्या पढ़ लिया वो देख लीजिए। हमने फंक्शंस के बारे में पढ़ लिया कि जो operating system होता है वो क्या क्या करता है, बहुत सारे operating system के बारे में जान लिया, और ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट, ठीक है, हम लोग किस तरह से ऑपरेट करते हैं, ठीक है, हम किस तरह से उसको कमांड देंगे, इसका इंटरफेस कैसा होगा। दो तरह के इंटरफेस होंगे, CLI और GUI। हमने इन दोनों के बारे में काफ़ी अच्छे से जान लिया। और हम लोग GUI इस्तेमाल करते हैं ज़्यादातर, और आप स्कूल में भी यही इस्तेमाल करते हैं। और नेक्स्ट वीडियो हम लोग इसके आगे पढ़ेंगे और इस चैप्टर को ख़त्म करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।